हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं दम आलू। दम आलू बनाने के लिए मैंने दस ग्यारह आलू लिए हैं, जिनको मैंने बॉईल कर लिया है। बॉईल करके इनका छिलका उतार लिया है। अभी हम इन आलू को मसाला अंदर तक चला जाए इसके लिए हम इसमें ऐसे फोक से चारों ओर इसके छेद कर देंगे, ऐसे करके सभी में। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें फोक से सारों में छेद कर लिए। अभी हम हम इसमें थोड़ा मसाला डाल देंगे। हम नमक डाल देंगे आधा सा चम्मच, हम हल्दी डाल देंगे आधा चम्मच, लाल मिर्च डाल देंगे और इन सारे मसालों को हम इसके अंदर इन आलू में अच्छे से ऐसे करके मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें मसाला मिक्स कर लिया है। अभी हम इनको थोड़ा शैलो फ्राई कर लेंगे। आप डीप फ्राई भी कर सकते हो, पर मैं इसको शैलो फ्राई करेंगे क्योंकि तेल कम खाना है तो आप शैलो फ्राई करो, नहीं तो डीप फ्राई में तेल ज़्यादा हो जाता है। इसलिए हम इनको शैलो फ्राई कर लेंगे थोड़ा तेल लेके, और इनको हम अच्छे से चारों ओर से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हम इसको कढ़ाई में तेल में ऐसे ही चलाते रहेंगे। ये देखिए हमारे आलू जो हैं वो भुन गए हैं तेल में अच्छे से। अभी हम गैस को कर देते हैं बंद और हम इनको निकाल लेंगे। ये फ्रेंड्स हमारे आलू फ्राई हमने कर लिए थे। उसी कढ़ाई में हमने ये दो चम्मच तेल के लिए हैं, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा जीरा, और ये हमने खड़ा मसाला लिया है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ी हम हींग डाल देंगे इसमें एक पिंच, और इनको हम जब तक ये गर्म होंगे तब तक हम इसमें डालेंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे, गर्म हो गया है। थोड़ी सी कसूरी मेथी ली हमने, इसको हम क्रश करके इसमें डाल देंगे। और ये सब गर्म हो गई हैं चीज़ें। अभी हमने प्याज की प्यूरी बनाई है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। ये हमारे प्याज भुन गए हैं। अभी हमने जो टमाटर लिए हैं तीन चार, उनकी प्यूरी बनाई है वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करके फिर हम इसमें डालेंगे। हमने आठ दस काजू लिए थे, काजू का पेस्ट बनाया हमने, वो काजू का पेस्ट हम इसके अंदर डाल देंगे। ये हमने काजू का पेस्ट बनाया है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। ये हमने गार्लिक जिंजर का पेस्ट लिया है वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करके एक ग्रेवी तैयार कर लेंगे। ग्रेवी को हम तब तक पकाते रहेंगे जब तक ये तेल से अलग ना हो जाए। जब तेल छोड़ने लग जाएगी तो हम समझ लेंगे कि ग्रेवी हमारी पक के तैयार हो चुकी है, तो हम इसको पकाएंगे। ग्रेवी में हम डाल देंगे ये हल्दी पाउडर, मसाले हम तैयार कर लेंगे। ये हमने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, ये ज़्यादा कड़वी नहीं होती, इनसे कलर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में। अभी हम आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे क्योंकि हमने खड़ा मसाला डाला है। और हम डाल देंगे धनिया पाउडर और नमक हम बाद में डालेंगे। इनको मिक्स करके हम अच्छे से एक ग्रेवी तैयार कर लेंगे। अभी ये देखिए हमारी ग्रेवी जो है वो बनके तैयार होने लग गई है। अभी हम इसमें पहले कसूरी मेथी डाल देंगे थोड़ी, और उसके बाद में हम इसमें पानी डाल देंगे। कसूरी मेथी को हम क्रश करके डालेंगे। पानी अपने हिसाब से डालना है, अपने को कितनी पतली हो या कितनी गाढ़ी ग्रेवी आपको रखनी है उसी हिसाब से आप पानी डाल लीजिए। ऐसे ग्रेवी ऑलमोस्ट बन चुकी है। ये देखिए अभी गैस की आंच को हम फुल रख लेंगे और ऐसे बनाते रहेंगे इसको। अभी हम इसमें पानी थोड़ा और डाल देंगे क्योंकि हम आलू भी इसमें बॉईल होंगे ग्रेवी में। ये इतना पानी डाल देंगे। ये देखिए अभी हमने ग्रेवी में पानी डाल लिया है और अभी हम इसमें जो आलू हमने फ्राई करके लिए थे वो हम इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए हमने आलू डाल दिए इसमें। अभी हम गैस की आंच को कर देंगे सिम और चार से पाँच मिनट के लिए इनको सिम आंच पे पकाएंगे ताकि मसाला जो है वो आराम से इसमें आलू में एडजस्ट हो जाए। तो हम स्लो कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी सब्जी जो है वो बनके तैयार हो गई है। एकदम से मसाला जो है वो बिल्कुल पक्के, और देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो अभी हम गैस को कर देते हैं बंद और आपको सर्व करके दिखाती हूँ सब्जी। ये देखिए फ्रेंड्स हमारे दम आलू बनके तैयार हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए हो तो बनाइए, खाइए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।